Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज हम बात करेंगे राइजिंग इंडियन YouTuber Mythpat के बारे में, जो कि यूट्यूब की दुनिया में अपनी फनी गेमिंग कमेंट्री के लिए बहुत फेमस हैं। दोस्तों Mythpat, जिनका रियल नेम है मिथिलेश पाटंकर, का जन्म मुंबई महाराष्ट्र में नाइनटीन नाइंटी एट में हुआ था। Mythpat की स्कूली एजुकेशन मुंबई की एक प्राइवेट स्कूल से कंप्लीट हुई। मिथिलेश बचपन से ही पढ़ाई में एक एवरेज बच्चे थे, जिन्हें बचपन से ही पढ़ाई से ज़्यादा कंप्यूटर में गेम्स खेलने में मजे आया करते थे। Mythpat बचपन से ही मार्केट में जो भी नए गेम्स आते थे उन्हें खेलने का ट्राई करते रहते थे। उन्हें एक ही गेम्स को बार बार खेलने की बजाय अलग अलग गेम्स खेलने में ज़्यादा मजे आते थे। Mythpat को बचपन से ही गेमिंग के अलावा फिल्म्स देखना ही बहुत पसंद था। Mythpat बचपन में जिस किसी भी एक्टर की फिल्म देखते तो फिल्म देखने के बाद वे उस एक्टर जैसी आवाज़ निकालने का ट्राई करते रहते। बचपन से अलग अलग एक्टर्स की आवाज़ निकालने की प्रैक्टिस की वजह से मिथिलेश टाइम के साथ एक अच्छे मिमिक्री आर्टिस्ट बन गए। मिथिलेश बचपन से ही स्कूल के कई प्रोग्राम्स में स्टेज परफॉर्मेंस दिया करते थे, जिसमें मैक्सिमम टाइम वे एक्टिंग एंड मिमिक्री किया करते थे। तो इस तरह से मिथिलेश को बचपन से ही एक्टिंग करना, परफॉर्म करना, मिमिक्री एंड गेमिंग बहुत पसंद थी। ट्वेल्थ पास करने के बाद मिथिलेश ने इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लिया, वह इंजीनियरिंग कंप्लीट की, लेकिन उनका इंजीनियरिंग में कुछ खास इंटरेस्ट नहीं था। अब हम बात करेंगे Mythpat के यूट्यूब करियर के बारे में। कॉलेज के फाइनल ईयर में मिथिलेश ने एक दिन सोचा कि जब मैं इतनी अच्छी मिमिक्री कर ही लेता हूं तो क्यों ना यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर दूं। तो उन्होंने बस ऐसे ही फ़ोन उठाया और मिमिक्री की एक वीडियो शूट करके यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दी और दोस्तों के साथ शेयर कर दिया, लेकिन उसमें कुछ ज़्यादा व्यूज़ नहीं आए। फिर उन्होंने सोचा कि मैं गेमिंग कमेंट्री भी अच्छी कर सकता हूँ, इसलिए उन्होंने गेमिंग कमेंट्री भी चालू कर दी। सबसे पहले उन्होंने एक हॉरर गेम की कमेंट्री की थी, लेकिन बाद में उसे चैनल से डिलीट करना पड़ा कॉपीराइट इशू की वजह से। उसके बाद उन्होंने G T A five game की वीडियो डालना स्टार्ट कर दिया, लेकिन उसमें कुछ ज़्यादा खास व्यूज़ नहीं आते थे। लेकिन Mythpat ने एक डोरो एक डोरेमोन की वीडियो डाली थी, जो कि तीन चार महीने बाद वायरल हो गई। फिर क्या जादू हो गया, इस वीडियो की वजह से उन्हें बहुत से सब्सक्राइबर मिले। ऐसे करते करते उनके दो तीन वीडियो और वायरल हो गए, लेकिन उसके बाद लोगों का जो रिस्पॉन्स आया ना, बाप रे बाप। पहले एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करने में Mythpat को लगभग एक साल लगे, लेकिन अगले वन ईयर में ही एक लाख से सीधे दो मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए। बाप रे, क्या काम किया बंदे ने। मैं आपको बता दूं कि Mythpat इतने प्रो, इतने बड़े गेमर नहीं हैं, लेकिन उनकी यूट्यूब ग्रोथ लाजवाब है। उनकी यूट्यूब ग्रोथ का सबसे बड़ा कारण है उनकी फनी कमेंट्री। वे जिस तरह से अपनी गेमिंग वीडियो में डायलॉग्स मारते हैं, एक्टिंग करते हैं, मिमिक्री करते हैं, सस्पेंस क्रिएट करते हैं, ये चीज़ ही उन्हें यूनिक बनाती है, जिसकी वजह से बच्चे उन्हें इतना पसंद करते हैं, वह उनकी ग्रोथ इतनी तेज़ी से हो रही है। अब हम बात करेंगे some interesting facts about Mythpat. Mythpat बाईस साल के हो चुके हैं, लेकिन बंदे कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। Mythpat पहले अपने व्यूअर्स को अपनी वॉइस से इंप्रेस करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने यूट्यूब पर पहले दिन से ही डिसाइड कर लिया था कि वे कि वे पाँच सौ के सब्सक्राइबर कंप्लीट होने के बाद ही अपना Face reveal करेंगे।
Mythpat ने अपनी फेस रिवील वाली वीडियो में जो थैनोस का मास्क, थैनोस का हाथ और घोड़े का मास्क यूज किया है, उसे उन्होंने स्पेशली चाइना से मंगवाया था, जिसे आने में एक महीने लग गए थे। अपना फेस कैसे रिवील करना है इसकी प्लानिंग Mythpat ने छः महीने पहले ही कर ली थी, क्योंकि वे इसे इंटरेस्टिंग बनाना चाहते थे। फेस रिवील वाली वीडियो शूट करने के दो दिन पहले ही Mythpat के चेहरे पर पिंपल्स आ गए थे, जिसकी वजह से उन्हें एक महीने बाद फेस रिवील वाली फेस रिवील वाली वीडियो शूट करनी पड़ी। एक आर्टिस्ट के अलावा मिथिलेश फिटनेस लवर भी हैं। वे अपनी बॉडी को शेप में रखने के लिए भी कड़ी मेहनत करते हैं। Mythpat की हाइट छह पॉइंट चार फीट है, तो यानी कि बंदे का वेट भी अस्सी प्लस होगा। जब Mythpat ने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था तो गोल था कि वन के या टू के सब्सक्राइबर गेन करे वन ईयर में, ताकि घर वालों को दिखा सके कि ग्रोथ हो रही है, जिससे कि उन्हें घर वाले यूट्यूब करने से मना ना करें। Mythpat कहते हैं कि अगर वे यूट्यूब नहीं करते तो डबिंग में चले जाते या फिर इंटरटेनमेंट फील्ड में ही कुछ करते, क्योंकि मज़ा आता है इसमें। तो दोस्तों, ये थी आपके फेवरेट यूट्यूबर Mythpat की अब तक के जीवन की कहानी। आशा करता हूँ आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching. धन्यवाद।